वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुंच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। न्यूज़ चक्र, खबर की गहराइयों को टटोलता। नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ चक्र, मैं Abhisar Sharma. आपके स्क्रीन पर यह है रामदेव। इन्होंने राजस्थान के बाड़मेर में कहा कि मुसलमान नमाज पढ़ के हिंदू लड़कियों को अगवा करते हैं और आतंकवाद करते हैं। खुलेआम भड़काऊ बयान। आपके स्क्रीन पर Dhirendra Shastri, तथाकथित कथावाचक, इन्होंने कहा कि यह देश हिंदू राष्ट्र बनकर रहेगा, जो कि संविधान के खिलाफ है। कल जंतर मंतर पर भगवा पहने ये साधु कह रहे थे कि मुसलमानों और ईसाइयों का नरसंहार होना चाहिए। इन तीनों में समानताएं क्या हैं? तीनों संविधान के खिलाफ बयानात दे रहे थे। अब इन तीन चेहरों पर गौर कीजिए, सफूरा ज़रगर, शरजील इमाम और आसिफ़ इक़बाल तन्हा। इनमें भी कुछ समानताएं हैं। तीनों मुसलमान हैं, तीनों एक्टिविस्ट्स हैं और तीनों एक लंबे अरसे तक जेल में रहे। शरजील इमाम तो अब भी जेल में है और अदालत ने इन्हें एक और मामले में बरी कर दिया है। यानी कि धीरे धीरे जो भी आरोप दिल्ली पुलिस ने इन तीनों लोगों पर लगाए थे, एक एक करके ये तमाम आरोपों से बरी हो रहे हैं। यहां तक कि अदालत ने इन तीनों को बरी करते हुए कहा कि इन्हें बलि का बकरा बनाया गया। शरजील इमाम, सफूरा ज़रगर और आसिफ़ इक़बाल तन्हा के बारे में अदालत ने क्या कहा मैं आपको बतलाऊंगा दोस्तों, मगर सबसे पहले मैं आपका परिचय करवाना चाहूंगा उन तीन महानुभावों के साथ जिन्होंने वो भड़काऊ बयान दिए थे। सबसे पहले राजस्थान की जमीन पर खड़े होकर लाला रामदेव ने किस तरह का भड़काऊ बयान दिया, और वो भी उस साल जिस साल राजस्थान में चुनाव होने वाले हैं। सुनिए इन्होंने क्या कहा।
अब कोई मुसलमान से पूछो थारो धर्म के है, वो कहे कि बस 5 बार नमाज पढ़ो, फिर जो मन में वो करो, चाहे हिंदुओं की छोरे उन्हें उठा के लाओ, चाहे जो भी पाप करना है करो। वो इस्लाम का मतलब नमाज समझते हैं, घने पाप करते हैं। वो ईसाई क्या सिखाते हैं? बोले बस वो चर्च में जाओ, उठे चाहे दिन में भी मोमबत्ती जलानी हो जलाओ, और ईसा मसीह के सामने खड़े हो जाओ, सारे पाप नष्ट।
अब जंतर मंतर पर यह साधु खुलेआम मुसलमानों और ईसाइयों को मारने की बात कर रहे हैं। मैं चाहता तो इनकी आवाज आपको सुना सकता था, मगर मैं नहीं सुनाने वाला हूं। मैंने इनका बयान वेब पोर्टल और यूट्यूब चैनल मोलिटिक्स पर देखा दोस्तों, क्योंकि निहायत ही भड़काऊ बयान है, इसलिए वो बयान मैं आपको नहीं सुनाने वाला हूं। मगर यह बयान कहां दिया गया? दिल्ली के जंतर मंतर पर, यानी कि देश के बीचों बीच देश की जो राजनीतिक नब्ज है, देश की जो राजधानी है, वहां पर यह व्यक्ति हमारे भगवा को बदनाम कर रहा था इस तरह के भड़काऊ बयान देकर। अब आपकी स्क्रीन पर सो कॉल्ड कथावाचक Dhirendra Shastri खुलेआम मंच पर खड़े होकर अनर्गल बातें करते हैं, अंधविश्वास को बढ़ाने वाली बातें करते हैं। और अब इन्होंने ताजा बयान दिया है दोस्तों, जिसमें वो कह रहे हैं कि यह देश तो हिंदू राष्ट्र बनकर रहेगा। आप जानते हैं कि संविधान में इस बात का कोई प्रावधान नहीं है, क्योंकि संविधान सभी को समान अधिकार देने की बात करता है, सभी को समान अभिव्यक्ति के अधिकार की बात करता है। यानी कि आप अपने चुने हुए धर्म का निर्वहन कर सकते हैं, पालन कर सकते हैं। यह सब हमारे संविधान में है। मगर यह हिंदू राष्ट्र की बात कर रहा है जो संविधान के खिलाफ है। अब मैं आपको बतलाना चाहता हूं दोस्तों कि आसिफ़ इक़बाल तन्हा, सफूरा ज़रगर और शरजील इमाम को रिहा करते हुए अदालत ने कहा क्या, आपकी स्क्रीन पर। अदालत ने कहा, अदालत ने जामिया के नजदीक हुई हिंसा के मामले में फैसला सुनाते हुए कहा, इस मामले में दायर मुख्य चार्जशीट और 3 पूरक चार्जशीट को देखने के बाद जो तथ्य हमारे सामने आए हैं, जो फैक्ट्स हमारे सामने आए हैं, उनसे अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि पुलिस अपराध को अंजाम देने वाले असली अपराधियों को पकड़ने में नाकाम रही, लेकिन इन लोगों यानी शरजील इमाम, सफूरा और आसिफ़ इक़बाल तन्हा को बलि के बकरे के तौर पर गिरफ्तार करने में कामयाब रही। बलि का बकरा। आपके स्क्रीन पर इन दो चेहरों पर गौर कीजिए। सिद्दीक कप्पन, अभी 2 ही दिन पहले इनको रिहा किया गया दोस्तों। 28 महीने तक यह व्यक्ति जेल में था, इस पर आतंकवाद की धाराएं लगा दी गईं और यह एक्टिविस्ट भी नहीं था, यह एक पत्रकार था जिसने अपनी रिपोर्ट भी फाइल नहीं की थी, मगर आदित्यनाथ सरकार ने इसे गिरफ्तार किया। उसके बाद प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने इन पर केस किया और 28 महीने तक यह व्यक्ति जेल में रहा। दोनों मामलों में बेल मिल गई, फिर भी यह व्यक्ति जेल में रहा। और यही नहीं, भीमा कोरेगांव मामले में करीब 2-2.5 साल से दर्जनों लोग इस वक्त जेल में हैं। उनमें से कुछ लोगों को रिहाई मिल गई है, मसलन सुधा भारद्वाज, आनंद तेलतुंबड़े, फादर स्टैन स्वामी। हालांकि फादर स्टैन स्वामी को वैसी रिहाई नहीं मिली जैसी सुधा भारद्वाज को मिली है। वो अब इस दुनिया में मौजूद नहीं है। वो गिड़गिड़ाते रहे कि मुझे पानी पीने के लिए एक स्ट्रॉ दे दीजिए, मगर वो तक देने में अदालत में केंद्र सरकार आनाकानी कर रही थी।
मगर दूसरी तरफ जिन लोगों का एक अहम किरदार है हमारी जिंदगी में, जिनका अनुसरण लाखों करोड़ों लोग करते हैं, वो मंच पर खड़े होकर संविधान की बेइज्जती करते हैं, संविधान को गालियां दे रहे हैं और उन पर कोई एक्शन नहीं लिया जाता। मैं ये भी चाहूंगा दोस्तों कि शरजील इमाम, सरफूरा और आसिफ़ इक़बाल तन्हा को रिहा करते हुए अदालत ने कहा क्या, और यह बहुत जरूरी बात है, मैं चाहूंगा आप इसके एक एक शब्द पर गौर कीजिए। जज ने कहा यह बताना जरूरी है कि असहमति और कुछ नहीं बल्कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 19 में निहित प्रतिबंधों के अधीन भाषण देने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अमूल्य मौलिक अधिकार का विस्तार है। यह एक ऐसा अधिकार है जिसे बरकरार रखने की हमने शपथ ले रखी है। कोर्ट ने कहा, जब भी कोई चीज हमारी अंतरात्मा के खिलाफ जाती है तो हम इसे मानने से इनकार कर देते हैं। अपना कर्तव्य समझते हुए हम ऐसा करने से इनकार कर देते हैं। यह हमारा फर्ज बन जाता है कि हम किसी बात को मानने से इनकार करें जो हमारी अंतरात्मा के खिलाफ है। कोर्ट यह कह रहा है कि हमें ऐसी किसी चीज को मानने की जरूरत नहीं है जो हमारी अंतरात्मा के खिलाफ है। यही काम शरजील इमाम कर रहे थे, सरफूरा कर रही थी, आसिफ़ इक़बाल तन्हा ने किया। मगर हुआ क्या, इन्हें जेल में डाल दिया गया और अब भी कई लोग जेल में सड़ रहे हैं। इन्होंने भी सिर्फ अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनी थी दोस्तों। और दूसरी तरफ दिल्ली के जंतर मंतर पर यह भगवा साधु खुलेआम भड़काऊ बयान दे रहे हैं। बात वहां नहीं रुकती दोस्तों, कल जंतर मंतर में जो चीजें हुई ना, वो बहुत शर्मनाक हुई। Sudarshan News का जो संपादक है SureshChavhanke, उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ने तल्ख तेवर अपनाए। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली पुलिस को फटकार लगाई है यह कहते हुए कि तुम इस आदमी के खिलाफ एक्शन क्यों नहीं ले रहे हैं। अब यह आदमी घबरा गया है, हिल गया है बुरी तरह से, इसलिए जंतर मंतर पहुंच गया और वहां पर भड़काऊ बयान ये और इसके समर्थक दे रहे हैं। बात वहां नहीं रुकी, कल जंतर मंतर पर बच्चों को लाया गया स्कूल से। देखिए, बच्चों को लाया गया और SureshChavhanke के पक्ष में नारे लगवाए गए। आप जानते हैं, इनमें से अधिकतर बच्चों को यह नहीं पता कि ये नारे क्यों लगा रहे हैं और उन्हें क्यों लाया गया है। मैं आपको यह बतलाना चाहूंगा, नीरज झा, पत्रकार नीरज झा है जो मोलोटिक्स से जुड़े हुए हैं, मेरी उनसे बात हुई। उन्होंने कहा कि मैंने ऐसे ही एक स्कूल के अध्यापक से बात की और उनसे पूछा कि आप इन बच्चों को यहां क्यों लाए हैं। आप जानते हैं उस अध्यापक ने क्या कहा? उस अध्यापक ने कहा कि मैं इन बच्चों को यहां इसलिए लाया हूं क्योंकि मुझे यह बताया गया है कि Sudarshan News को बंद किया जाने वाला है। मैं Sudarshan News के अभिव्यक्ति की आजादी के अधिकार के साथ हूं, जबकि ऐसा कोई मामला नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट सिर्फ Sudarshan News के संपादक के भड़काऊ बयान पर तल्ख तेवर अपना रहा है, उसके अलावा कुछ नहीं। मगर इस तरह से झूठ का सहारा लेकर मासूम बच्चों को लाया जा रहा है, इनके भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। आपसे मेरा सीधा सवाल, क्या यह सही है? ये लोग जंतर मंतर पर खड़े होकर देश के संविधान को गालियां दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट को गालियां दे रहे हैं। दोस्तों, ये कह रहे हैं कि एक साजिश के तहत निशाना साधा जा रहा है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, पिछले 8 सालों से देश पर किसका राज है भाई? इस देश पर प्रधानमंत्री Narendra Modi का राज है, जिन्हें एक दूसरे नाम से जाना जाता है हिंदू हृदय सम्राट। अब वो सत्ता में हैं, फिर भी ये लोग कह रहे हैं कि इनके खिलाफ साजिश हो रही है। फिर भी ये कहा जा रहा है कि अदालत जो है वो कुछ लोगों के हाथ की कठपुतली है। फिर भी संविधान को गालियां दी जा रही हैं, क्यों बताइए? अब ये दो तरफा बातें तो नहीं हो सकती ना। यानी कि एक तरफ तो भारतीय जनता पार्टी के सत्ता में होने का आप फायदा उठाएं, आप पर कोई भी एक्शन ना लिया जाए। बार बार चाहे जंतर मंतर हो या धर्म संसद हो, इसी तरह के बयानात दिए जाते हैं, भड़काऊ बयान दिए जाते हैं और कोई एक्शन नहीं लिया जाता। दिल्ली पुलिस कहती है हमारे पास प्रमाण नहीं है, और वो सारे प्रमाण सोशल मीडिया पर वायरल होते हैं। दोस्तों, मैं आपसे एक सीधा सवाल पूछना चाहता हूं, इन तमाम सबूतों के बावजूद इन पर कोई एक्शन क्यों नहीं लिया जाता? मगर दूसरी तरफ सफूरा ज़रगर, शरजील इमाम या आसिफ़ इक़बाल तन्हा को आप जेल में ठूस देते हैं बगैर किसी गुनाह के। सिद्दीक कप्पन को 28 महीने तक जेल में सड़ाते हैं बगैर किसी गुनाह के। यह तथ्य है और मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि न्याय जो है दो लोगों के लिए अलग अलग नहीं हो सकता। न्याय धर्म के हिसाब से नहीं चल सकता। न्याय की देवी के बारे में कहा जाता है कि वो देख नहीं सकती, उनकी आंखों पर पट्टी है। उसके कुछ मायने हैं दोस्तों। उसके मायने ये हैं कि जब न्याय की देवी इंसाफ करती है तो वो ये नहीं देखती कि सामने वाला अमीर है या गरीब। जब वो इंसाफ करती है तो ये नहीं देखती कि सामने वाला हिंदू, मुस्लिम या ईसाई है। नहीं, वो सिर्फ इंसाफ करती है। उसकी अपनी बेबसी हो सकती है, मगर वो सिर्फ इंसाफ करती है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि मेरे इस कार्यक्रम पर सिर्फ इसलिए कि मैंने रामदेव या Dhirendra Shastri की आलोचना की और सफूरा ज़रगर और आसिफ़ इक़बाल तन्हा के पक्ष में बात की, तो कई लोग यहां आ जाएंगे ये कहने के लिए कि भाई तुम हिंदू विरोधी हो। सबसे पहली बात, मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, जरूरी नहीं कि मैं शरजील इमाम या उमर खालिद की हर बात से सहमत हूं, नहीं।
बिल्कुल उसी तरह से कि जरूरी नहीं कि जो मेरे पत्रकार दोस्त हैं, मसलन रोहिणी सिंह, रवीश या स्वाति चतुर्वेदी, मैं इनकी हर बात से सहमत हूं। नहीं, मैं इनकी हर बात से सहमत नहीं हूं, मगर मैं उनसे संवाद करता हूं, उन्हें गाली नहीं देता हूं। कहने का अर्थ यहां पर यह है दोस्तों कि अगर आज मैं उस कट्टरवादिता के खिलाफ आवाज बुलंद कर रहा हूं तो उसकी सोच को समझिए, क्योंकि आपको यह समझना पड़ेगा कि एक राजनीतिक विचारधारा है जो हिंदुओं को डरा रहा है, धमका रहा है, उन्हें भड़का रहा है, उनमें यह डर पैदा कर रहा है कि अगर हम सत्ता से चले गए तो इस देश पर मुगलों का राज हो जाएगा। और जब एक समुदाय को बार बार भड़काया जाता है, डराया जाता है, तो उस समुदाय का विकास, मानसिक विकास बंद होने लगता है। तो अगर आज मैं इस मंच पर खड़े होकर किसी समुदाय के लिए जद्दोजहद कर रहा हूं, संघर्ष कर रहा हूं, तो मेरे जैसे हिंदुओं के पक्ष में ही कर रहा हूं। निशाने पर बेशक minorities होंगी, मगर मानसिक तौर पर अगर किसी को अपाहिज बनाया जा रहा है, पंगु बनाया जा रहा है, तो वो हिंदू हैं। इसलिए मैं हिंदुओं के पक्ष में बात करने आता हूं। वैसे वो भी कहने की मुझे जरूरत नहीं है, मैं इस देश के पक्ष में बात करता हूं। आज कर रहा हूं और आगे भी करता रहूंगा। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।